Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए HDFC Bank का भी बाप है ये शेयर। अब आप कहोगे यार कौन सा शेयर आ गया जो इतने बड़े स्टॉक यानी HDFC Bank के भी मैं कहूंगा बड़ा शेयर। देखिए शेयर में आज की डेट में बहुत भारी जबरदस्त उछाल देखने को मिला। अब बात अगर आप कहो HDFC Bank की, तो एशिया के अंदर मतलब बहुत बड़ा बैंक है। मान के चलिए चाइना के अगर एक आध बैंक को आप हटा देते हो तो यही सबसे बड़ा बैंक एशिया में रह जाता है, HDFC Bank. लेकिन इसका भी भाव तो कौन शेयर हो सकता है? सिंपल सी बात है, इसकी प्रमोटर कंपनी जिसका जो जिसके शेयर्स इसके अंदर हैं, कौन सी है प्रमोटर कंपनी? एचडीएफसी। आज आए नतीजे, और सबसे पहले मैं एचडीएफसी की डिटेल आपको लेके चलूंगा। जरा मार्केट के हालचाल देखिए, जरा एचडीएफसी का उछाल पांच परसेंट का उछाल। उससे भी हैरानी वाली बात यह है कि देखिए मार्केट में अभी अगर आप लास्ट प्राइस इसका देख पा रहे होंगे तो टू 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 है और क्लोजिंग प्राइस देख रहे हो तो टू जीरो फोर जीरो है। मतलब क्लोजिंग जहां पे हुई थी वहां से अभी के टाइम पे प्राइस थोड़ा सा नीचे लास्ट प्राइस आपको देखने को मिल रहा है। आपको अगर ऐसा रिजल्ट आया आज की डेट में और रिजल्ट के बाद का ये धमाका है। अब मैं जो आपको कहता था लेकिन, और उस लेकिन की बात को मैं आपको बताऊंगा जरा। और आज की डेट में अगर मार्केट को देखोगे तो रिलायंस इंडस्ट्रीज और बैंक के स्टॉक्स की काफी लड़ाई हुई। सुबह सुबह रिलायंस इंडस्ट्रीज ने मार्केट को धकेलने की कोशिश करी। फाइनली जब बैंक्स आए अपनी लाइन पे तो बैंक्स ने जो है वापस रिलायंस इंडस्ट्रीज को नीचा दिखा दिया। और साथ के साथ इन बड़े-बड़े नामों को जब आप देखोगे, जहां पे हमारे पास कौन-कौन से नाम थे, ये देखिए ICICI bank, Axis bank, HDFC, ये अपने आप में बहुत बड़े-बड़े शेयर है। साथ के साथ भारती एयरटेल, इन्होंने एसबीआई जैसे शेयर, HDFC Bank जैसे शेयर, इन्होंने रिलायंस की गिरावट को फीका कर दिया। और मार्केट में आप देखिए पूरा का पूरा जंपिंग के साथ मार्केट जो है अप के साथ क्लोज इन्होंने करवाया। देखिए रिलायंस सबसे नीचे और आठ परसेंट से ऊपर की गिरावट देखने को मिली। अब एक बात आपने मार्केट में देखी होगी, जब भी कोई भी स्टॉक कितना भी अच्छा स्टॉक क्यों ना हो, ओवर वैल्यू आपको दिखेगा ना तो profit book, over value in the sense chart पे आपको दिख जाएगा। ओवर वैल्यू ऐसा नहीं कि आप हिसाब किताब लगाने बैठे हो, भैया सौ रुपए का शेयर है, बुक वैल्यू कहां से इतना हिसाब किताब, कोई बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर तो नहीं हो। सिंपल बेसिक चीज आपको टेक्निकल पे दिख जाती है। इसीलिए रिटेल इन्वेस्टर को टेक्निकल एनालिसिस आनी चाहिए समझ में, और उसके लिए हमने सीरीज स्टार्ट करके आप देख सकते हो, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके वहां पूरी सीरीज आपको समझाने में आपकी मदद करेगी कि हाँ ओवर वैल्यू हो चुका है, अब निकलने का टाइम है, प्रॉफिट बुक कर लो, नीचे गिरेगा करेक्शन रिजॉल्व होगी तो फिर से खरीद लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। वहीं रिलायंस इंडस्ट्रीज में भी हुआ। फिलहाल मैं आपको एचडीएफसी के ऊपर लेके जा रहा हूं। देखिए एचडीएफसी के चार शेयर्स हैं। सबसे पहला HDFC Bank, छह लाख सात लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन।
दूसरा share HDFC life insurance, तीसरा शेयर हमारे पास आता है HDFC AMC। और इस ग्रुप का मतलब इनके सबके प्रमोटर HDFC है, किसी में ज्यादा है देखिए HDFC AMC में अगर आप देखोगे कितनी होल्डिंग है प्रमोटर की, उसी हिसाब से आप देखिए HDFC life insurance में 60% की, HDFC Bank में देखिए 26% की है। तो ये सब का प्रमोटर यही है। और ओवरऑल जो पिक्चर आप देखोगे आज इसके नतीजे आए हैं, किसके, HDFC के नतीजे आ जाए हैं। और इस HDFC के नतीजे जो मैं दिखा रहा हूं आपको, ये नतीजे दिन में ही आ गए थे, तो सीधे सीधे जो असर दिन में दो ढाई बजे के आसपास नतीजे आए और मार्केट में जबरदस्त छलांग इस शेयर ने लगाई। लेकिन इन नतीजों को जरा ध्यान से देखिए, जो लेकिन लिखा गया था ना वो इसीलिए लिखा गया था कि इन नतीजों को ध्यान से देखिए, कहीं रिजल्ट के चक्कर में बहुत लोग जो है यहाँ पे नए नए घुस जाते हैं कि हाँ खरीद लो खरीद लो, लेकिन रिजल्ट आने के साथ साथ देखिए रिजल्ट का जो इवेंट होता है, एक बार रिजल्ट आपका नतीजे आ गए, फिर उसके बाद मार्केट में काफी फ्लक्चुएशन हो गया। आप देख रहे होंगे कि बहुत कंपनी के बढ़िया बढ़िया नतीजे आए हैं, फिर उसके बाद भी शेयर में इतनी बड़ी गिरावट होती है। क्यों गिरावट होती है? क्योंकि उसमें ऑलरेडी खरीदारी हो चुकी है। जो उसकी खरीदारी हुई वो इंतजार कर रहा था रिजल्ट आए, थोड़ा सा शेयर उछलेगा तो हम बेच देंगे, प्रॉफिट बुक कर देंगे। तो इस तरीके से अलग अलग स्ट्रेटेजी चलती है और ये कंसोलिडेटेड नतीजे हैं HDFC के। इन नतीजों के ऊपर फोकस करते हैं और स्टार्ट करता हूं मैं यहाँ पे। सबसे पहले किसी भी फाइनेंस कंपनी की आप देखते हो तो इंटरेस्ट इनकम देखते हो कितनी है। ये सितंबर 2020 का नंबर है, ये सारी फिगर जो है वो करोड़ में है। तो जब आप नंबर को देखते हो तो पिछले साल सितंबर में ग्यारह हजार दो सौ बयासी करोड़ की इंटरेस्ट इनकम थी, जो कि इस बार गिर के ग्यारह हजार दो सौ इकतीस करोड़ हुई है। मतलब जो बेस इनकम होती है, जहां से मेजर इनकम यहां से जनरेट हो रही है HDFC की, वो आप देख पा रहे हो कि इंटरेस्ट इनकम ही गिर गई है। सोचिए जरा, समझिए, कंसर्निंग फैक्टर है कि नहीं है? कंसर्निंग फैक्टर बिल्कुल है। उसके बाद अगर और मैं जो बड़ी बड़ी इनकम अगर यहाँ पे कुछ देखूं तो वो एक यहाँ पे प्रीमियम का इनकम है। देखिए प्रीमियम के इनकम में इजाफा आपको देखने को मिल रहा है और उसकी वजह से आपने देखा होगा कि इस प्रीमियम के इनकम की वजह से टोटल इनकम में थोड़ा सा इजाफा, अगर अदरवाइज देखा जाए तो इंटरेस्ट इनकम में भी आपको हल्का सा डिप देखने को मिल रहा है। थोड़ा सा income from general insurance business और इनकम, ये आप देखिए नेट गेन लॉस जो यहाँ का लाइफ इंश्योरेंस के बिजनेस से हुआ है, वो थोड़ा बहुत यहाँ पे पॉजिटिविटी मार्केट में लेके आया। बट ओवरऑल देखा जाए तो फिर भी इतनी ज्यादा पॉजिटिविटी नहीं है। 32,823 करोड़ का टोटल इनकम जो रेवेन्यू जब पिछले साल सितंबर में था, इस बार कितना है 34,082 करोड़ का, मतलब 1000-1200 करोड़ के आसपास का जंप है, ज्यादा तो है नहीं, कितना 1000-1200 करोड़ के आसपास का। और टोटल इनकम तो आपने ये देखी, और उसके अलावा मैं आपको नंबर दिखाऊंगा अभी, रेवेन्यू आपने देख लिया, प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर नंबर लेके जाऊंगा। ये देखिए आप, ये रिवेन्यू देखा और जरा प्रॉफिट के ऊपर फोकस करते हैं कि कितना प्रॉफिट कंपनी ने कमाया, कितना प्रॉफिट बिफोर टैक्स, कितना आफ्टर टैक्स। तो देखिए बिफोर टैक्स की अगर बात करें तो कंपनी का प्रॉफिट ऑलमोस्ट 5,900, सिक्स करोड़। अब आप कहोगे यार, अब देखिए यहाँ पे फाइनेंस की कंपनी है, कुछ प्रोविजंस निकाल रखे होंगे, कुछ साइड में चीजें निकाल रखी होंगे, एक्सपेंसेस होंगे। देखिए एक्सपेंसेस कितने जबरदस्त यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो एक्सपेंसेस ही twenty nine thousand eight hundred twenty six crore का है, जो कि पिछले साल इक्कीस हजार करोड़ था, तो सीधे सीधे डिप आना ही था। और बारह हजार sixty two, twelve thousand sixty two crore का था, उसका आधा से भी कम हो गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स। अब आफ्टर टैक्स को अगर आप देखोगे, एट नंबर आफ्टर टैक्स को देख लीजिए, पिछले साल था दस हजार सात सौ अड़तालीस करोड़ और इस बार कितना हो गया पांच हजार करोड़, यानी कि आधे से भी कम आपको देखने को मिल रहा है profit after tax. Earning per share पे आप सीधे सीधे नंबर्स को देख लीजिए, साठ रुपए का अर्निंग पर शेयर इस बार कितने, मात्र छब्बीस रुपए का अर्निंग पर शेयर देखने, मतलब आपको नंबर्स क्लियरली देखने को मिल रहे हैं। और अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात की तरफ लेके जाना चाहूंगा, जो बात है कि पिछले साल इतना प्रॉफिट, इतना रेवेन्यू कैसे जनरेट हुआ और इस साल कम क्यों हुआ। तो आप देखोगे पिछले साल सितंबर में profit on loss of control over एक सब्सिडरी का जो यहाँ पे प्रॉफिट, जो इनकम आई थी आठ हजार करोड़ की, उसका सीधे सीधे ये इंपैक्ट इस बार देखने को मिला है। तो रिजल्ट को तसल्ली से देखिए तो उसका ये नतीजा देखने को मिला है। जो अच्छी बात ये नहीं लगी कि इंटरेस्ट इनकम में ज्यादा इजाफा नहीं आया, और बट ये आठ हजार करोड़ ने सारा डिफरेंस यहाँ पे क्रिएट किया और उसकी वजह से आप सीधे सीधे प्रॉफिटेबिलिटी में हिसाब किताब देख पा रहे हो। और अगर आप इस हिस्से को पिछले साल सितंबर से 8000 करोड़ को निकाल दो तो उसके बाद अगर आप देखोगे तो इस बार प्रॉफिटेबिलिटी में जंप भी आपको देखने को मिलेगा। तो अब मैं आपको देखिए HDFC Bank मैंने एचडीएफसी के सारी डिटेल आपको दिखाई, साथ के साथ एचडीएफसी की अगर मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करूं तो म्यूचुअल फंड वालों ने ज्यादा खरीदारी नहीं की, ना कि यहाँ पे एफआईआई ने ज्यादा खरीदारी इसमें अब तक करी है। लेकिन पब्लिक की हिस्सेदारी अगर आप देखोगे तो छह लाख लोग इस स्टॉक में इन्वेस्टेड है। और अब मैं आपको लेके चलता हूं टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर, वहां पे बहुत कुछ हमको देखने को सीखने को मिलेगा एचडीएफसी के ऊपर। देखिए एचडीएफसी, एचडीएफसी के शेयर को देखते हैं, समझते हैं क्या कुछ यहाँ पे पब्लिक, ये देखिए आप बड़ी गिरावट फरवरी मार्च की, तो इससे पहले बहुत ही जबरदस्त शेयर था, कोई कमी नहीं थी, शेयर तो अभी भी जबरदस्त है, बट ये जो पेन आया ना उसकी वजह से अभी गेन नहीं हुआ है। और इस पेन की सिचुएशन जो आप फरवरी में देख पा रहे हो, स्टार्टिंग इसकी जनवरी से हुई थी, जनवरी में जॉइंट की फॉर्मेशन हुई थी, उसके बाद मार्केट में पच्चीस सौ के लेवल से ये गिरा और सीधे पंद्रह सौ के लेवल के आसपास आया। तीन बार इसने अपने तीन महीने लगातार बॉटम बनाया और थोड़ा सा रिकवरी अब देखने को मिली है। क्या ये शेयर और भागेगा या करेक्शन आएगी? देखिए काफी इंपॉर्टेंट मंथली चार्ट हमने जैसे देखा, अब मैं आपको वीकली चार्ट पे लेके चलता हूं। देखिए अक्सर आप इन बॉटम्स को देखोगे, ये बॉटम को कहा जाता है, अगर आप इसी बॉटम को आरएसआई लेवल पे देखोगे तो इक्वल बॉटम है, एक हफ्ते नहीं तीन वीक का ये बनाया, उसके बाद दो वीक फिर से जंप के बाद ये करेक्शन आया। इंपॉर्टेंट, अगर आरएसआई पे इन चीजों को देखोगे तो आपको यहाँ पे बुलिश स्टेज देखने को मिला होगा, लेकिन उसके बाद ये जो हाई लेवल है उन्नीस सौ का, इसको पार करने में बहुत टाइम लग गया और साथ के साथ करेक्शन आई। करेक्शन आते साथ साथ फोर्टी आरएसआई पे इसने अपना सपोर्ट लिया, तेजी सिक्सटी से फिर से डाउन ये देखने को मिला। मतलब कोशिश जरूर हो रही है बुलिश फोर्स इसको ऊपर साइड में भेजने की कोशिश कर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं बेरिश फोर्स यहाँ पे ऊपर जाते ही हावी हो जा रहा है। और अभी जो लास्ट पिछले मैं कहूंगा एक महीने के बाद का जंप है, जहां पे ये 1600 के लेवल का लो बना के अचानक ही इसने रिकवरी स्टार्ट कर दी सितंबर एंड से, और वो रिकवरी काबिले तारीफ थी। रिकवरी के साथ साथ करेक्शन आया है और फिर से जंप आपका स्टार्ट हो चुका है। तो इस स्टेज को अगर आप देखोगे तो वीकली पे एक इंपल्स के बाद करेक्शन के बाद फिर से इंपल्स स्टार्ट हुई है। अगर प्राइस ऊपर ही रहता तो हमको यहाँ पे बुलिश क्रॉस वीकली पे देखने को मिलेगा, जो कि काफी अच्छा सिग्नल होगा। लेकिन साथ के साथ मैं आपको एक बात यहाँ पे और दिखाना चाहता हूं, वो है आरएसआई पे। अगर ये आरएसआई यहीं पे जाके अगर बियरिश साइड में इस तरीके से ज्वाइंट बना दे जैसे यहाँ पे बनाया है, तो आपके लिए लोअर हाई की फॉर्मेशन हो जाएगी, चाहे प्राइस कितना भी ऊपर क्यों ना हो, तो वो आपके लिए एक अलार्मिंग सिग्नल होगा, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। डेली टाइम फ्रेम पे आज का जो मूव आया है वो इतना खतरनाक मूव था कि एक दिन में इसने पार करने की कोशिश जरूर की। और आपको पता है कभी भी ऐसे मूव जो है वो सर्वाइव करना टफ हो जाता है, जो सीधे ब्रेकआउट के लेवल पे जाते हैं वो ब्रेकआउट करेंगे, लेकिन फॉल्स ब्रेकआउट के चांसेस ज्यादा होते हैं। 2080 का ये लेवल है, अब यहां तक गया और मुझे लगता है कि अगर इस लेवल को ब्रेकआउट करना है तो यहां पे या तो करेक्शन आए या कंसोलिडेशन हो या फिर पुल बैक हो, अदरवाइज ये चीज सस्टेन होना थोड़ा सा टफ होता है। डेली पे अगर मैं देखूं तो 60 के आरएसआई के लेवल पे जा रहा है, लेकिन अगर यहाँ पे इस आरएसआई से रिजेक्शन मिल जाएगा तो ऑलरेडी आप कहोगे भैया हमको मिल गया है लोअर हाई, इसके अप जाने के चांसेस कम बल्कि डाउन जाने के चांसेस देखने को मिल सकते हैं, तो ध्यान रखें। इसीलिए इन फ्लो फ्लो के चक्कर में आपको नहीं आना होता है। आपको अगर आना होता है, पोजीशन बनानी होती है तो आपको बॉटम पे पोजीशन बना, बॉटम इन द सेंस जब करेक्शन रिजॉल्व हो रहा था। फिलहाल जो ब्रेकआउट के चक्कर में आप खरीद रहे हो तो यहाँ पे ब्रेकआउट के चांसेस, क्योंकि सीधे ऊपर गया तो कंसोलिडेशन करेक्शन आपको चाहिए होगी ब्रेकआउट के लिए। तो फिलहाल यहाँ पे एचडीएफसी हम के बारे में हमने बात करी और वाइंड अप करता हूँ। वीडियो को शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.